सो हे व्हाट्सअप गाइस, कैसे आप सब लोग, welcome back to our new video. So guys, आज की इस वाली video में हम लोग अनबॉक्स करने जा रहे हैं Maono का AU-A03 condenser microphone, जो कि मुझे लगभग तीन हज़ार रुपये का पड़ा है। तो आज की इस वाली video में हम लोग देखेंगे कि इसके अंदर हमें क्या क्या मिलता है और इसकी क्वालिटी कैसी है। तो कर लेते हैं जल्दी से video को स्टार्ट। सो सबसे पहले तो हमें यहाँ पे मिलता है मैनुअल, जिसकी हमें कोई ज़रूरत नहीं है। और सेकंड नंबर पे हमें यहाँ पे मिलता है हैप्पी का ये कार्ड, जो कि इन्होंने दिया है हमें, इसकी भी कोई ज़रूरत नहीं है। हमें सबसे पहले मिलता है पॉप फिल्टर, जो कि हमारे पफ और हवा वाली साउंड्स को रिमूव करता है। तो इसकी क्वालिटी भी बहुत ही ज़्यादा अच्छी दी गई है यहाँ पे, बहुत ही ज़्यादा मेटल की क्वालिटी है इसकी। आप लोग देख ही सकते हो कि कितना हार्ड वेटेड लग रहा है ये। अभी हमें यहाँ पे मिलता है वॉइस कैंसिलेशन, जो कि हमें अपने माइक्रोफोन के ऊपर लगाना होता है, जिससे कि हमारी साउंड क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आती है। अभी यहाँ पे देख लेते हैं हम नीचे क्या मिलता है। अब यहाँ पे हमें स्ट्रिप मिलती है, जिसके अंदर इन्होंने अपनी ईमेल दी हुई है, जिससे कि हमें कोई हेल्प की नीड हो तो हम इसके ऊपर ईमेल कर सकते हैं। अभी हम लोग के यहाँ पे मिलता है टेबल क्लैंप, जिसको हम टेबल पे लगाएंगे और जिससे कि हम स्टैंड को भी इसके ऊपर लगा के कर सकते हैं माउंट। तो यहाँ पे इसको रख देते हैं हम साइड में। यहाँ पे अभी हमें मिलती है ये केबल, और इस केबल को हम माइक के साथ अटैच करेंगे। और इसके साथ ही हमें मिलती है ये अडेप्टर, जिसको हम अपने मोबाइल के साथ भी कनेक्ट कर सकते हैं, जिससे कि हम अपने मोबाइल में भी रिकॉर्डिंग कर सकें। तो इन दोनों चीज़ों को रख देते हैं अभी साइड में। और यहाँ पे अभी मिलता है हमें ये शॉक माउंट, जिसके अंदर हम लोग अपने माइक को डाल सकते हैं। तो जल्दी से इसको बाहर निकाल लेते हैं और इसकी क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा अच्छी दी गई है यहाँ पे। और अब यहाँ पे हम लोग को मिल जाता है ये माइक्रोफोन स्टैंड, जिसकी क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा अच्छी दी गई है और इसको हम टेबल क्लैंप के साथ जोड़ सकते हैं। तो इसको भी रखते हैं साइड में। सो अभी यहाँ पे हमारी मेन चीज़ आ चुकी है, जो कि है हमारा माइक। और इसको अभी हम लोग रैपर से बाहर निकालते हैं और इसकी क्वालिटी को टेस्ट करते हैं कि कैसी है ये क्वालिटी इसकी। और इसकी क्वालिटी तो भाई देखने से ही बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही है, छूने से तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। और इसकी क्वालिटी आप लोग देख ही सकते हो, ये बहुत ही ज़्यादा भारी है। अभी इस माइक को जोड़ने के लिए हमें सबसे पहले ये टेबल क्लैंप लेना है, जिसको हमें टेबल के साथ माउंट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हमें नीचे ये की जैसी दी हुई है, इसको पहले लूज़ करना है और इसको टेबल के साथ अटैच कर देना है। अब ये दूसरी वाली की दी हुई है यहाँ पे, इसको लूज़ करना है और यहाँ पे हमें अपना माइक्रोफोन स्टैंड को यहाँ पे अटैच कर देना है और इसको यहाँ से हमें टाइट कर देना है इस वॉल्ट के साथ, ठीक है।
अब यहाँ पे आपको शॉक माउंट को भी माइक्रोफोन स्टैंड के साथ अटैच कर देना है। यहाँ से आपको इस वोल्ट को पहले तो लूज़ करना है और इसके साथ अपने शॉक माउंट को अटैच कर देना है और फिर इसके बाद इसको आपको टाइट कर देना है यहाँ से, ठीक है। फिर इसके बाद आप लोग को करना क्या है, दूसरी साइड में शॉक माउंट का दिया होगा एक और वोल्ट, मैं दिखाता हूँ अभी आप लोग को। सो अभी आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पे इसको भी आपको लूज़ करना है और इसके साथ अटैच कर देना है। अब आपको माइक को लगाने के लिए सबसे पहले ये साइड में दो क्लिप जैसे दिए हुए हैं आपको, इसको आपको ज़ोर से प्रेस करना है और इसके अंदर आपको अपने Maono के माइक को फिट कर देना है। और यहाँ पे ये Maono की ब्रांडिंग आपके मुंह के सामने आनी चाहिए जिसके अंदर आप बोलोगे। तो यहाँ पे आपको पॉप फिल्टर लगाने के लिए सबसे पहले इसको भी लूज़ करना है यहाँ पे और इस माइक्रोफोन स्टैंड के साथ इसको अटैच कर देना है और ये कुछ ऐसा लग जाएगा टाइट होके। सो अभी यहाँ पे हम लोग को मिली है ये दो केबल्स जिसको हमें माइक के साथ और अपने मोबाइल के साथ अटैच करना पड़ेगा। तो सबसे पहले हमें ये माइक वाली केबल को लेना है, इस वाली केबल को, और इसको अपने माइक के साथ अटैच कर देना है। यहाँ पे आपको थ्री होल्स दिए होंगे और माइक के अंदर नीचे की साइड में भी आपको थ्री होल्स दिए होंगे जिसके साथ आपको इसको अटैच करना पड़ेगा। अच्छे से कर देना इसको अटैच। सो ये लगाने के बाद कुछ ऐसा दिखेगा आपको। अब यहाँ पे हमें ये दूसरी केबल दी हुई है इसके साथ, इसको हमें लगाना है इस अडेप्टर के साथ जो कि यहाँ पे पिंक पिंक जैसी केबल दी हुई है, इसके साथ हमें लगाना है अगर आपको अपने माइक मोबाइल के साथ इसको कनेक्ट करना है। और दूसरी वाली जो ग्रीन दी हुई है इसको आप लोग अपने ईयरफोन या हेडफोन के साथ अटैच कर सकते हो। सो अभी बिना किसी देरी के अपने वॉइस को सुनते हैं इसके साथ, इसको आपको लगाना है अपने मोबाइल के साथ।
सो ओके गाइस, अभी आप लोग जो वॉइस सुन रहे हो वो है Maono AU-A03 की वॉइस। और अगर मैं इसके ऊपर अभी पॉप फिल्टर को लगा दूं तो आप डिफरेंस समझ सकते हो कि क्या होगा। सो ओके गाइस, अभी मैंने पॉप फिल्टर को यहाँ पे लगा दिया है और अभी आप लोग मेरे वॉइस में डिफरेंस देख सकते हो कि क्या डिफरेंस है इसमें। और अभी मैं यहाँ पे अगर इसको भी लगा दूँ तो आप देख सकते हो कि इसमें भी कितना डिफरेंस आएगा। ये हमारे जैसे कि फ प वाली साउंड होती है जिसमें से हमारे वॉइस से फूक निकलती है, उसको रोकता है ये। तो जल्दी से यहाँ पे इसको भी लगा देते हैं, एडजस्ट कर देते हैं। और अभी आप लोग सुन सकते हो कि यहाँ पे कैसा वॉइस डिफरेंस आ चुका है। मैं मैं अभी यहाँ पे बोल के देखता हूँ, जैसे कि हवा वाली साउंड को बोल के देखता हूँ तो आप लोग सम देख लेना, ठीक है। फ फ फ प प प। सो ओके गाइस, अभी हम लोग करते हैं beatboxing इसमें और देखते हैं कि कितनी अच्छी साउंड क्लैरिटी आती है इसमें, ठीक है। तो जल्दी से कर लेते हैं स्टार्ट। अभी मैं इसको हटा लेता हूँ और ऐसे ही करके देखता हूँ beatboxing, ठीक है।
अभी मैं पॉप फिल्टर को भी हटा देता हूँ। सो ओके गाइस, अगर आपको ये वाली video पसंद आई हो तो इस video को जाकर लाइक कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं अगली नेक्स्ट video में, तब तक के लिए गुड।